अब ये Asexual Reproduction मैं बताऊंगी, Asexual Reproduction, ठीक है, सिंगल पेरेंट। अब आपको रट जाना चाहिए और साथ साथ में लिखते जाओ ये सब चीज़ें। नो वेरिएशंस या फिर slight variations, no adaptability, rapid increase in number, ठीक है, नो गैमीट्स आर फॉर्म। जैसे उसमें स्पर्म ओवा सब फॉर्म होता है ना, वो सब फॉर्म नहीं होता। यूनिसेलुलर में जल्दी होता है, पहले होता है। अब ये सब चीज़ें अगर याद हो गई तो कुछ इसमें है ही नहीं। अब आपने देखा था ना कि ये जो है लिशमैनिया जो ये काला आजार करता है, अमीबा, ये सब कहाँ था? किंगडम प्रोटिस्टा में। किंगडम प्रोटिस्टा कहाँ था? पांच डिविजन्स मैंने बताए थे, एनिमेलिया, प्लांट्स, ठीक है, फंगाई, प्रोटिस्टा, ठीक है, ये जो और मोनेरा। तो ये जो प्रोटिस्टा है उसके अंदर ये है यूनिसेलुलर है लेकिन यूकैरियोटिक है, यूकैरियोट्स है, ठीक है। तो सिंपलेस्ट फॉर्म है। करना क्या है? फिशन मतलब डिवाइड करना, बाइनरी फिशन मतलब दो में डिवाइड करना। ये खाली दो में डिवाइड कर लेते हैं, ऐसे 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 ऐसे, ऐसे करके डिवाइड हो जाते हैं, ठीक है। अब ये अमीबा है, अमीबा में भी ऐसे ही होता है, ये डिवाइड हो जाते हैं दो में। पैरामीशियम में भी ऐसा ही दो में डिवाइड हो जाते हैं, ठीक है। ये इनके सीलियाँ हैं जो बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको ध्यान रखने हैं, ठीक है। अब बाइनरी फिशन कैसे होता है? Nuclei of amoeba lengthens and divide. देखो पहले में न्यूक्लियस डिवाइड्स, ठीक है, after them cytoplasm divides into two parts, one part around each nucleus, उसके बाद साइटोप्लाज्म डिवाइड होता है, ठीक है। एन सी याद रखना। In other words nuclear division is followed by appearance of constriction in the cell membrane. इसमें थोड़ा सा कंस्ट्रिक्शन, ये जो है ना, ये constriction in the cell membrane है, which gradually deepens inward and divides the cytoplasm into two parts, each one with one nucleus. ये इतना डिवाइड हो जाएगा और हर को एक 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 बांट लेंगे। Finally two daughter cells are formed, right. तो इसमें याद क्या करना है, पहले न्यूक्लियस का और फिर साइटोप्लाज्म का, ठीक है। पैरामीशियम में क्या होता है, अमाइटोटिक डिवीजन ऑफ मैक्रोन्यूक्लियस, ये जो मैक्रोन्यूक्लियस है वो डिवाइड हुआ, and mitotic division of macronucleus, ये जो मैक्रो है उसमें अमाइटोटिक होता है, और जो ये माइक्रो था उसमें माइटोटिक होता है, ठीक है। Newly formed oral groove and new contractile vacuole, ये ग्रूव बन गया और ये कॉन्ट्रैक्टाइल वैक्यूल नया बन गया। देखो ये कॉन्ट्रैक्टाइल वैक्यूल है, ये नए बन गए दो, न्यू डॉटर सेल, ठीक है। समझ में आया? एक था, ये अपने आप बनाओ, उसके बाद उसके दो हुए, उसके बाद यहाँ आया, यहाँ आया, और उसके बाद दो हो गए, ठीक है। ऐसे आपको बना लेना है। अगर आपने एक बार बना लिया ऐसा तो बहुत ईजी हो जाए। तो मतलब दो आंखें या दो न्यूक्लियस पहले हो जाएंगे। ये लीशमानिया है, ये इसके दो फॉर्म्स हैं, प्रोमास्टिगोट और अमास्टिगोट, और इसमें जो है ये फ्लैजेलम होता है जिसके सराउंडिंग पे बाइनरी फिशन होता है, ठीक है। मल्टीपल फिशन, अब मल्टीपल फिशन क्या है? बाइनरी मतलब कि बाई मतलब टू, एक में से दो हो रहे थे। मल्टीपल मतलब एक में से बहुत सारे हो रहे हैं। कितने सारे हो रहे हैं? बहुत सारे। Okay, so the parent organism splits or divides to form many new organisms at the same time. Sometimes during unfavorable, a cyst is formed around single cell. कभी-कभी क्या होता है कि ये मल्टीपल होने के पहले यहाँ पे जो है ये सिस्ट फॉर्म हो जाती है, बाहर एक हार्ड कवरिंग। जब भी सिस्ट की बात आती है ना, मुझे हमेशा ऐसा लगता है कि एक कचौड़ी जैसा होता है जो गुजरात में मिलता है, उसमें बाहर एकदम हार्ड कवरिंग है, वो हार्ड कवरिंग को सिस्ट बोलते हैं। तो सिस्ट और अनप्रोटेक्ट और protective wall is formed around single cell. Nucleus, इसमें भी देखो न्यूक्लियस पहले डिवाइड करता है सेवरल टाइम्स इनटू मेनी। अब उसमें दो सेल बनाने थे तो तुम्हें दो ही बार करना था, अब इसमें एक न्यूक्लियस है, यहाँ पे आप देखो तो सिस्ट डेवलप। ये सब डायग्राम्स प्लीज़ मेरे साथ बनाओ, कॉपी पेन लिए बिना तो बैठना ही मत। यहाँ पे दो मिनट स्टॉप कर दो, ले आओ कॉपी पेन, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन कॉपी पेन साथ में रखो, ये सब आपको अपने साथ ड्रॉ करना है। तो ये हो गया। अब ये जो है न्यूक्लियस एक दो तीन चार पाँच न्यूक्लियस डिवाइड हो गए, ठीक है, और वो अरेंज हो गए periphery of the parent cell, nuclear divide हो गए और अरेंज हो गए, ठीक है। And a bit of cytoplasm around each daughter nucleus is present. अब यहाँ पे थोड़ा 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 साइटोप्लाज्म आ गया, ठीक है। Finally the multinucleated body divides into many daughter cells. Ultimately क्या हुआ कि वो जो न्यूक्लिएटेड बॉडी है वो डिवाइड हो गई काफ़ी न्यूक्लिएटेड, काफ़ी सारे डॉटर सेल्स में, और उसको हम प्लाज्मोडियम कहते हैं, ठीक है। मतलब प्लाज्मोडियम कहते नहीं, लेकिन प्लाज्मोडियम में ये होता है। प्लाज्मोडियम कौन सा है? वो मलेरिया वाला, जो मलेरिया करता है, तो उसमें ऐसा मल्टीपल फिशन होता है, राइट।
देखो ये कितना सुंदर है। ये, ये जो है रेड ब्लड सेल्स हैं, हमारे जो आरबीसीज हैं ना वो हैं जिनमें ये प्लाज्मोडियम डिवाइड करता है। ये इसके मल्टीपल फिशन है। ये जो है डॉटर न्यूक्लियाई है और ये इसके इनमें साइटोप्लाज्म है, ठीक है। और ये प्लाज्मोडियम ये क्या करता है, ये ऐसे करके सिस्ट बना लेता है, ये बाहर सिस्ट बना लेगा, देखो ये ऐसे सिस्ट बना लेगा और उसके बाद फिर इतने सारे डेवलप हो जाएंगे। तो आपने ये देखा कि कितना रैपिड डिवीजन है, सिस्ट बनाई, खूब सारे डेवलप कर लिए और हो गए। So inside the cyst nucleus of the cell splits several times to form many smaller nuclei called daughter nuclei. एक में से बहुत सारी डॉटर न्यूक्लियाई बनी। ये ना इसमें एन सी याद रखना, ठीक है, नो क्लास, तो एन सी मतलब न्यूक्लियस पहले डिवाइड होगा साइट। अगर तुमने ये याद कर लिया तो काफ़ी तो सॉल्व हो गया। So nucleus of the cell split several times to form many smaller nuclei called daughter nuclei. Little bits of cytoplasm collect around each daughter nuclei and thin membranes are formed around them. ठीक है, in this way many not new, new daughter cells are formed from a single parent cell within the cyst. In fact, as many daughter cells are formed as the number of daughter nuclei produced. जितने न्यू-, जितने न्यूक्लियाई होंगे उतने ज़्यादा डॉटर सेल्स होंगे। ओके, सो ये है multiple fission. When the favourable condition survive, जब बहुत अच्छे कंडीशंस आ गए तो सिस्ट टूट जाता है and many daughter cells present in it are released, each forming a new organism. ठीक है, in this way a single celled parent undergoes multiple fission to produce many daughter cells at the same time. अब इसमें क्या एग्जाम्पल है, Plasmodium is a protozoan which reproduces by asexual method of multiple fission. अब आपने पता था, मैं, अ, हमने देखा था ना कि रिप्रोडक्शन कितने टाइप्स का होता है, असेक्सुअल और सेक्सुअल। असेक्सुअल में भी छः हैं, पहला फिजन है, फिजन में भी दो हैं, बाइनरी और मल्टीपल। तो अभी हम किसकी बात कर रहे हैं, इस मल्टीपल वाले की बात कर रहे हैं। तो ये कहाँ होता है, प्लाज्मोडियम में। About thousand daughter nucleus cells are form are produced by the multiple fission of one plasma. सोचो कि कितना घातक है, एक प्लाज्मोडियम सेल में से कितने बनेंगे, हजार। Plasmodium is the malarial parasite which produces malaria disease in human beings. Is carried by female. इसका जो वेक्टर है ये फीमेल एनोफिलस मॉस्किटो है जो one person to another thereby spreading the malaria disease.